Co powered by Techno.
नमस्कार, आप देख रहे हैं Money9, मैं हूं संदीप ग्रोवर। ट्रेंडिंग स्टॉक्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और स्टॉक एनटीपीसी है जो कि लगातार फोकस में है, ट्रेंड कर रहा है, हर कोई इसके बारे में जानना चाहता है। सवाल एक ही है, NTPC Green Energy का IPO आने वाला है, क्या उससे पहले एनटीपीसी के शेयर को खरीद लें, क्या टारगेट है इसके, ये सब आपको बताते हैं। पहले देखिए आज स्टॉक में किस तरह का प्रदर्शन देखने को मिला है। डेढ़ परसेंट तक का अपमूव स्टॉक में आज भी देखने को मिला है और चार सौ तैंतीस रुपये पचानवे पैसे ये इसका इंटरडे हाई है और इनफैक्ट इसका रिकॉर्ड हाई लेवल भी है। तो रिकॉर्ड हाई पर आप देखेंगे एनटीपीसी का शेयर कारोबार करता हुआ दिख रहा है। देश की सबसे बड़ी पावर उत्पादक कंपनी है, सरकारी कंपनी है, महारत्न कंपनी है और इस साल आप देखेंगे करीब 40% का रिटर्न दे चुका है ये शेयर और एक साल में आप देखेंगे 80% से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिल चुकी है। तो इतनी बड़ी तेज़ी होने के बाद क्या अब भी स्टॉक में खरीदारी करने के मौके बचे हुए हैं, उसको समझते हैं। पहले ट्रिगर समझिए कि आखिर इतनी रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंचा कैसे, इतनी बड़ी तेजी स्टॉक में आई क्या है। हाल फिलहाल अगर आप देखेंगे जो ट्रिगर बनता हुआ दिख रहा है वो इसकी सब्सिडरी है NTPC Green Energy, जिसका IPO आने वाला है। नवंबर के पहले हफ्ते में ये IPO लॉन्च हो सकता है, ऐसा मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से खबरें निकल के सामने आ रही, क्योंकि पिछले हफ्ते ही इन्होंने डीआरएचपी दाखिल किया था, यानी कि IPO से जुड़े हुए जो दस्तावेज हैं वो sebi के पास दाखिल किए गए थे और माना जा रहा है कि जल्द अप्रूवल के लिए यहाँ पे कंपनी की ओर से रिक्वेस्ट भी की गई है, जिस वजह से नवंबर के पहले हफ्ते में ये जो IPO है वो लॉन्च हो सकता है। एक कंपनी दस हजार करोड़ रुपए इस IPO के जरिए जुटाना चाहती है और पूरी तरह से ये फ्रेश इशू होने वाला है, यानी कि केवल नए शेयर जारी किए जाएंगे, ओएफएस का कोई हिस्सा नहीं है, कोई भी जो मौजूदा निवेशक या प्रमोटर अपनी हिस्सेदारी इसमें नहीं बेच रहे हैं, केवल नए शेयरों के जरिए ही दस हजार करोड़ रुपए के आसपास की रकम इस कंपनी के पास, यानी कि एनटीपीसी की सब्सिडरी NTPC Green Energy के पास आती हुई नजर आएगी। तो एनटीपीसी के पास कोई पैसा नहीं आएगा, लेकिन हाँ, शेयरधारकों के लिए जो वैल्यू अनलॉकिंग का एक प्रपोजिशन खुल रहा है उसका इंपैक्ट हम जरूर एनटीपीसी के शेयर में देख रहे हैं, क्योंकि वैल्यू अगर बढ़ेगी शेयर होल्डर्स की तो सबसे बड़ा शेयर होल्डर तो एनटीपीसी है, जिस वजह से हम देख रहे हैं कि एनटीपीसी के शेयर में जबरदस्त एक्शन देखने को मिल रहा है। अब थोड़ा इस IPO के बारे में भी समझ लीजिए और आपको कैसे अलॉटमेंट हो सकता है उसके बारे में भी आपको बताते हैं। देखिए, जो पेरेंट कंपनी है एनटीपीसी, माफ़ कीजिए, एनटीपीसी का अगर आप पहले IPO की बात करेंगे तो 2024 में अब तक का सबसे बड़ा IPO ये हो सकता है, क्योंकि 10,000 करोड़ रुपए की रकम आप देखेंगे तो इससे पहले अगर सरकारी कंपनियों में देखेंगे तो 2022 में मई में जब एलआईसी का IPO आया था तब इतनी बड़ी रकम जुटाई गई थी, उन्होंने उस समय 21,000 करोड़ रुपए के आसपास की रकम जुटाई थी। और उसके बाद आप देखेंगे ये वैल्यू वाइज जो IPO का साइज है उसके हिसाब से एलआईसी के बाद सबसे बड़ा IPO हो सकता है। अगर आप पीएसयू स्पेस में देखेंगे, सरकारी कंपनियों में देखेंगे तो IPO की जो रकम है वो इस कंपनी के जो मौजूदा प्रोजेक्ट्स हैं और जो नए प्रोजेक्ट्स आने वाले, भविष्य में प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं उसके ऊपर इस्तेमाल की जाएगी। और इसमें जो नए प्रोजेक्ट्स हैं उसमें सोलर एनर्जी भी शामिल है, साथ ही साथ आप देखेंगे जो ग्रीन हाइड्रोजन को लेकर इनिशिएटिव्स हैं वो भी शामिल हैं और ग्रीन अमोनिया के ऊपर भी कंपनी कामकाज कर रही है। तो इन तीनों के ऊपर भी जो नया निवेश होता है वो दिखेगा इसी फंडिंग से, दस हज़ार करोड़ रुपए की जो फंडिंग है उसी से ही जाता हुआ दिखेगा।
ब्रोकर्स का ऐसा मानना है कि इस IPO के चलते एनटीपीसी के शेयर की री रेटिंग होने की संभावना है। खासतौर पे आज ही इनफैक्ट गोल्डमैन सैक्स की एक रिपोर्ट आई थी, उन्होंने टारगेट बढ़ाकर चार सौ तीस रुपए किया है, लेकिन स्टॉक ने चार सौ तैंतीस रुपये पचानवे पैसे का रिकॉर्ड हाई टच कर दिया, तो वो लेवल तो ऑलरेडी पार हो गया। जेफरीज की भी एक रिपोर्ट आई है जिसमें उन्होंने स्टॉक में अभी भी खरीदारी करने की राय दी है और उनका मानना है कि शेयर चार सौ पिचासी रुपये तक की जो चाल है वो भी चलता हुआ नजर आ सकता है। और खासतौर पर जो रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर ग्रोथ हो रही है, मजबूत ग्रोथ हो रही है, वही एक फैक्टर है जो कि जेफरीज का भरोसा इस स्टॉक को लेकर बढ़ाता हुआ नजर आ रहा है। उनका ये मानना है कि एफ वाई ट्वेंटी थ्री में जहां आठ से नौ गीगावाट अगर आप देखें उसकी तुलना में एफ वाई ट्वेंटी फोर में जो कुल बोलियां हैं अगर आप रिन्यूएबल एनर्जी स्पेस में देखें तो वो सैंतीस से उनचालीस गीगावाट की देखने को मिल रही है। तो आप समझ सकते हैं किस रफ्तार से रिन्यूएबल एनर्जी कारोबार बढ़ रहा है, उसका फायदा जो है वो NTPC Green Energy को दिखेगा और उसके साथ साथ एनटीपीसी में भी साफ तौर पर आता हुआ दिखेगा। इस कंपनी की जहां तक बात है, अगर आप एनटीपीसी की बात करें तो एफ वाई थर्टी टू यानी कि दो हज़ार बत्तीस तक अगर आप देखेंगे तो इन्होंने खुद एक लक्ष्य रखा है जिसमें ये साठ गीगावाट यानी कि साठ हज़ार मेगावाट की रिन्यूएबल एनर्जी क्षमता हासिल करना चाहते हैं और उसके लिए जेफरीज कह रहे हैं कि ये कंपनी ट्रैक पे नजर आ रही है, क्योंकि साठ गीगावाट में से अभी हम आठ साल दूर हैं उस समय के आने से जब इनका लक्ष्य इन्होंने रखा है, और चौबीस गीगावाट की जो क्षमता ऑलरेडी पाइपलाइन में यानी कि इतनी क्षमता के जो प्रोजेक्ट्स हैं वो कंपनी ऑलरेडी उसके ऊपर कामकाज कर रही है, वो प्रोजेक्ट्स बन रहे हैं, बहुत जल्द बनकर वो तैयार भी होते हुए नजर आ सकते हैं। तो उस लिहाज से जो टारगेट रखा गया काफ़ी एम्बिशियस है, लेकिन आसानी से मीट होता हुआ भी नजर आ सकता है। और उसके साथ साथ आप देखेंगे उनका ये भी कहना है कि एक तो रिन्यूएबल एनर्जी में ग्रोथ, दूसरा जो ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट को लेकर इनके जो परियोजनाएं हैं जो इन्होंने पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया है वो इस स्टॉक के लिए री रेटिंग का ड्राइवर साबित हो सकता है, ट्रिगर साबित हो सकता है। तो ये जो IPO आ रहा है ये पूरी तरह से उन्हीं ड्राइवर्स को से, से ही जुड़ा हुआ है जिन ट्रिगर्स की, जिन ड्राइवर्स की बात जेफरीज की ओर से अपनी रिपोर्ट में की गई है। तो क्या इतना सब कुछ बुलिश बुलिश नजर आ रहा है, इतना तेजी वाला माहौल नजर आ रहा है इस पूरे IPO को लेकर? क्या एनटीपीसी के शेयर में इस IPO की वजह से और भी तेजी बाकी है? क्या इस शेयर में फ्रेश खरीदारी भी कर करनी चाहिए? और IPO के अलॉटमेंट के हिसाब से भी देखा जाए तो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें दस परसेंट का कोटा भी शामिल है। तो वो भी आपको बताते हैं कि कैसे इस IPO में आपको शेयर मिलते हुए नजर आ सकते हैं। देखिए, पेरेंट कंपनी एनटीपीसी के शेयरधारकों के लिए इस IPO में दस परसेंट का कोटा निर्धारित है, आरक्षित हैं दस परसेंट शेयर जो जितने भी फ्रेश जारी किए जाएंगे उसमें से दस परसेंट शेयर एनटीपीसी के शेयर होल्डर्स के लिए रिजर्व्ड हैं। जिस दिन इस IPO का आरएचपी दाखिल होगा, डीआरएचपी तो उन्होंने पिछले हफ्ते दाखिल कर दिया था, लेकिन आरएचपी जब दाखिल होगा उस दिन जिन भी एनटीपीसी के शेयर होल्डर्स के पास अपने डीमैट खाते में एनटीपीसी के शेयर होंगे वो शेयर होल्डर कोटा में इस IPO में अप्लाई करने के लिए योग्य होंगे। तो उनकी जो योग्यता है आरएचपी जिस दिन फाइल होगा उसी दिन निर्धारित होगी। इस वजह से भी हम देख रहे हैं कि एनटीपीसी के शेयर में एक शेयर शॉर्ट अलॉटमेंट की उम्मीद में भी कहीं ना कहीं खरीदारी होती हुई नजर आ रही है। तो अगर आपको इस IPO में श्योर शॉर्ट अलॉटमेंट चाहिए शेयर होल्डर कोटा में, तो आप एनटीपीसी के शेयर आपके खाते में होने चाहिए जिस दिन इस IPO का यानी कि NTPC Green Energy के IPO का आरएचपी दाखिल होगा। अगर आपके पास उस दिन ये शेयर शामिल होंगे, आपके पोर्टफोलियो में पड़े होंगे, तो आप शेयर होल्डर कोटा में भी इसमें अप्लाई करके चल सकते हैं। रिटेल कोटा में तो आप अप्लाई कर ही सकते हैं जहां पे दो लाख रुपए की एप्लीकेशन करने का आपके पास विकल्प होता है। अब इस शेयर में करना क्या है, तेजी कितनी बाकी है, तो हमने एस एस वेल्थ स्ट्रीट की फाउंडर सुगंधा सचदेव जी से बातचीत करी। उनका ये मानना है कि इस शेयर में अभी भी दमखम बाकी है। जैसा जेफरीज कह रहे हैं कि चार सौ पचासी का टारगेट आ जाएगा, सुगंधा सचदेव जी तो मानती हैं कि और भी ऊपर ये शेयर जा सकता है। चार सौ नब्बे पहला टारगेट है और उसके बाद पाँच सौ दस रुपए तक के जो जोन्स हैं वो भी स्टॉक टच करता हुआ नजर आ सकता है। तो जिनके पास हैं वो भी होल्ड करें और जो फ्रेश खरीदारी करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं और स्टॉप लॉस आपको रखना होगा तीन सौ अस्सी रुपए का। तो शेयर में अभी भी दमखम बाकी है। ब्रोकर्स कह रहे हैं चार सौ पचासी तक चला जाएगा, गोल्डमैन सैक्स का टारगेट अचीव हो गया, लेकिन सुगंधा सचदेव जी से हमारी जो बातचीत हुई उनका ये मानना है कि शेयर में चार सौ नब्बे और पाँच सौ दस तक के जो जोन्स हैं वो भी देखने को मिल सकते हैं। तो NTPC Green Energy का IPO एनटीपीसी के शेयर के लिए काफ़ी मजबूती भरा साबित हो रहा है। रिकॉर्ड हाइज बन रहे हैं एनटीपीसी के शेयर में, लेकिन अब भी यहाँ पे फ्रेश खरीदारी करने के संकेत या तो फिर जो मौके हैं वो बन रहे हैं, ऐसा एक्सपर्ट्स का मानना है। तो एनटीपीसी का शेयर ट्रेंडिंग है, फोकस में है। ऐसे ट्रेंडिंग स्टॉक्स पर Money9 का फोकस और कवरेज लगातार जारी है। इन वीडियोस को देखने के लिए आप Money9 के साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।
Co powered by Techno.